राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मैं पायल आप सभी का अपने channel daily cooking with Payal में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हमारी रोज़ की ज़िंदगी में तो बहुत सारी परेशानियाँ होती ही हैं, लेकिन कुछ ऐसी टिप्स होती हैं जिनको अपनाकर हम अपनी डेली लाइफ को थोड़ा सा आसान बना सकते हैं। बस उसी की मैं आज कुछ टिप्स लेकर के आई हूँ। आई होप आपको पसंद आएंगी। सो गाइज़, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए ताकि हम आपको थैंक्स कह सकें। सो गाइज़, हमारी पहली टिप है रबर बैंड्स के लिए। देखिए, इस तरह की रबर बैंड्स तो हमारे घर में आती ही रहती हैं, बहुत सारे सामानों के साथ आ जाती हैं जिन्हें हम स्टोर करके रखते हैं, बहुत ही यूज़फुल होती है। लेकिन ये देखिए बहुत दिनों से रखी हुई है ना, किस तरह की स्टिकी और चिपचिपी सी हो गई। इसके लिए क्या करना है ना कि हमें कोई भी टैल्कम पाउडर इसके ऊपर इस तरह से छिड़क देना है और इस पर अच्छे से मिक्स कर देना है, जो कि हमारे काम को बहुत ही ज़्यादा आसान बना देती है और सालों साल चलने के लिए ये तैयार हो जाती है। देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गई अपने आप ही। देखिए पाउडर मिक्स करते ही एकदम खिली खिली और बिल्कुल ही स्टिकी नहीं रही हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल नई जैसी वर्क कर रही है। सो गाइज़, ये कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और इसे ना फिर हम क्या करेंगे, एक इस तरह के छो-, छोटे कंटेनर जो कि हम सब्ज़ी या मिठाइयों के साथ हमारे घर पे आ ही जाते हैं, जिन्हें हम फेंक देते हैं, आप इन्हें फेंकिए मत। इस तरह से इसमें छोटे-छोटे चीज़ें रख कर आप इस पर कंज्यूम कर सकते हैं, इसे यूज़ कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं। एक तो ये छोटी जगह में आ जाता है, साथ ही इस तरह से, अ, फेंकने की जगह रीयूज़ भी हो जाता है। सो या गाइस, कैसी लगी टिप ज़रूर बताइएगा। दूसरी टिप मेरी इस तरह के पॉलीथीन्स के लिए जो कि हम अपने घर में रखते ही हैं, हमारे साथ जब भी हम सब्ज़ी लाते हैं, फल लाते हैं या फिर, अ, राशन वगैरह आता है हमारा लूज़ कहीं भी, तो इस तरह की बहुत सारी थैलियाँ हमारे यहाँ इकट्ठी हो जाती हैं। इन्हें डस्टबिन में फेंकने की जगह आप इसे बहुत ही आसान तरीके से रिसाइकिल कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आप इसे जानकर बिल्कुल हैरान हो जाएंगे और कहेंगे इतना आसान अगर है तो, तो हम भी ज़रूर करेंगे। अगर आप लगे तो आप इसे ज़रूर कीजिएगा। तो हमें क्या करना है ना, हमें अपनी जो पॉलीथीन्स हैं जो कुछ हमारे घर में यूज़ हो जाती हैं और कुछ हम इस तरह से जो हमारी बच जाती जो आपको यूज़ नहीं करनी, आप अपनी सब्ज़ी वाली या जो भी आप कुछ ख़रीदते हैं ना, फल या सब्ज़ी जो आपके घर तक आते हैं, अगर वो लेना चाहें तो आप उन्हें ये दे दें इकट्ठा करके। तो ये क्या करते हैं ना, ये लोग दोबारा से रीयूज़ कर लेते हैं। एक तो जो होता है ना पॉलीथीन रिसाइकिल हो जाती है, थोड़ी सी उनकी हेल्प भी हो ही जाती है एक छोटी सी, और आपको गिल्ट भी नहीं होता कि आपकी वजह से पॉलीथीन डस्टबिन में गया। सो गाइज़, ये टिप आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये खाली टिप नहीं है, ये एक हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी टिप है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए ताकि इससे कुछ तो हमारा जो प्लास्टिक है वेस्ट जाने की जगह थोड़ा सा रिसाइकिल हो और कुछ लोगों की हेल्प भी हो जाती है। सो गाइस, ये अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो को, और इसमें आपको कोई काम भी नहीं करना पड़ता।
हमारी टिप नंबर थ्री है आटे से लेकर। जी हाँ, जो हम आटा यूज़ करते हैं ना, वही टिप उससे ही रिलेटेड लाई हूँ। क्या हुआ था ना कि जैसे ही मैंने ये आटा अपना टेन के जी का जो कि बड़ा पैकेट होता है आटे का, वो मैंने जब शिफ्ट किया अपने बड़े से कंटेनर में, तो क्या हुआ कि अगले दिन ही उसमें चींटियाँ आ गईं। जी हाँ, बरसातों के दिनों में जब चींटियाँ गर्मियों में बहुत जल्दी आती हैं और इसमें पूरे आटे में चींटी ही चींटी हो गई थी। तो क्या करना है ना, मुझसे बहुत दिक्कत हुई, लेकिन फिर भी सॉल्यूशंस तो हैं ही बहुत सारे। तो क्या करा मैंने, पहले जब आई तब तो मैंने धूप में रख दी क्योंकि धूप थी। अब क्या है कि इन दिनों मानसून है और बरसातों के दिन है और इसमें फिर से जब मैंने दूसरी बार जब पैकेट आया तब फिर ट्रांसफ़र किया तो फिर से इसमें चींटियाँ आ गई। तो मैंने इसे क्या करा है कि अपनी उस जगह से, जिस जगह पे ये आटा के कंटेनर रखा रहता है ना रोज़, उस जगह से इसे हटा दिया थोड़े दिन के लिए। आप एक दो दिन के लिए वहाँ से हटा दीजिए तो क्या होगा ना कि जो चींटियाँ हैं वो अपने आप ही धीरे धीरे करके वहाँ से चली जाएंगी। और जो इस, इस आटे जहाँ पे आप रखते हैं ना जिस कंटेनर को, वहाँ पे जो चींटियाँ आ रही थी वो भी चली जाएंगी। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको लेनी है लक्ष्मण रेखा की जो चौक आती है ना, जो कॉकरोच के लिए आती है, अभी मैं आपको दिखाऊंगी उसमें वीडियो में। तो आपको क्या करना है कि आपको उसकी जगह पर उस चौक को से, ये देखिए इस तरह की जो लक्ष्मण रेखा की जो चौक होती है ना, वो आप ले लीजिए। और इसको क्या करेंगे ना, आप इसको जहाँ पे आप आटा रखते हैं या जो भी बर्तन में आपकी चींटी वगैरह आती हैं, आप भी ज़रूर इस समस्या से इस टाइम परेशान होंगे ही। तो क्या करना है, इस चौक से आप उस वहाँ पे लाइंस लगा दीजिए। इससे क्या होगा, हमारे कॉकरोच तो नहीं आते, साथ साथ हमारी वहाँ चींटियाँ भी नहीं आती हैं और हमें बड़ी ही मदद मिलती है इससे, क्योंकि इन दिनों बरसातें हैं, धूप वगैरह मिलती नहीं है और बहुत से घरों में तो अवेलेबल भी नहीं होती है। तो ऐसे में आपके लिए ये सबसे ज़्यादा हेल्पफुल टिप होगी, क्योंकि बरसातों में या गर्मियों में जब भी आपकी चींटियाँ आए, आप क्या करेंगे ना, आप वहाँ के स्पेस पे भी लगा सकते हैं, आप चाहे तो कंटेनर में भी ना नीचे की तरफ कंटेनर्स पे भी लगा दें। इससे क्या होगा कि वो कंटेनर पे नहीं आएंगी चींटियाँ। तो आप इस टिप को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और हाँ, बरसातों का मौसम है, आटा छान कर ही इस्तेमाल कीजिएगा। हमारी फोर्थ टिप है दाल को लेकर। जी हाँ, जब हम कुकर में जब भी दाल बनाते हैं तो दाल का पानी बाहर आ जाता है। तो आपने देखा ही होगा, जब भी हम दाल को भिगो करके जब हम उबलने रखें तो उसमें नमक और हल्दी तो डालें ही, साथ ही उसके क्या डालना है ना, हमें एक ऐसी चीज़ डालनी जिससे क्या होगा कि ये जो इसका पानी है वो बाहर नहीं आता है दाल का, बहुत ही आसान हो जाता है, उससे बिल्कुल भी गंदा नहीं होता हमारा, ना ही कुकटॉप गंदा होता है ना ही कुकर गंदा होता है। उसमें हमें क्या करना है ना कि हमने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच देसी घी ऐड कर देना है, क्योंकि दाल में तो देसी घी ही अच्छा लगता है। वैसे आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, ऑयल में आप रिफाइंड ऑयल ही यूज़ करें।
नहीं तो देसी घी डालें। ये देखिए, एक बड़ा चम्मच मैंने देसी घी इसमें डाल दिया है। अब क्या होगा ना, ये जो पिघला हुआ घी है, अब आपने बहुत सारी वीडियोस में देखा होगा कि जो है उसके ढक्कन पर हम ऑयल लगा देते हैं, लेकिन पता नहीं वो उतना शायद हेल्पफुल नहीं है, क्योंकि हेल्पफुल तो है, लेकिन क्या होता है ना कि वहाँ पे गंदगी इकट्ठी होने लगती है, चिकनाई इकट्ठी होती है, जिससे क्या होगा ना, क्योंकि हमारी मेड तो उसे साफ़ करेगी नहीं, इसलिए आप इस तरह से अंदर ही दाल में डाल दें। इससे क्या होगा, देखिए आप जब हमने हिलाया तो कुकर का जो सरफेस है वो अपने आप ही चिकना हो गया और ये जो हमारा ढक्कन है वो भी हमारा, ये देखिए बिल्कुल क्लीन है मेरा, आप देख सकते हैं मैं इसी तरह से दाल को उबालती हूँ। और ये देखिए मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी भी, जब सीटी आएगी तो आप देखिएगा कि बिल्कुल भी इसमें कोई छींटे नहीं निकलेंगी। ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल कितना नीट एंड क्लीन हमारी दाल बन रही है। बस दो तीन सीटी जब आ जाए, दो सीटी, तो उसके बाद आप गैस को, फ्लेम को लो कर दीजिए और दाल हमारी बहुत ही परफेक्ट और टेस्टी बन करके तैयार होगी। सो गाइज़ ये टिप आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल होगा। सो गाइज़ आज का हमारा लास्ट टिप है पनीर के पानी को। जी हाँ, जो पनीर फाड़, दूध फाड़ने के बाद जो पनीर निकालने के बाद जो पानी बच जाता है ना, उसी के साथ हम आज टिप यूज़ करने वाले हैं। इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम रीयूज़ करेंगे, क्योंकि ना जब भी हम इसमें जो दूध के जो फैट होता है, क्योंकि मैंने मक्खन बनाया था, मक्खन जब स्पेशली जब हम मक्खन निकालते हैं तब तो जो पनीर का पानी होता है ना वो तो बहुत ही ज़्यादा उसमें फैट होता है, क्योंकि उसके साथ थोड़ा-थोड़ा बटर भी आ जाता है। इसलिए उसमें आप चावल उबाल लीजिए ताकि वो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो, क्योंकि क्या होगा ना, चावल जब बॉईल होगा तो वो उसको फैट को उसके एब्जॉर्ब कर लेगा और इससे क्या होगा, जो हमारा चावल है ना, जो राइस है, वो बहुत ही खिला खिला और बिल्कुल सफ़ेद बनता है। और हाँ, मैं इस तरह से बॉईल करके ही बनाती हूँ, आप भी इसी तरह से बनाइए, बहुत ही हेल्दी रहते हैं ये राइस। एक तो इससे क्या होता है ना, सारा जो स्टार्च होता है वो निकल जाता है काफ़ी, और हमारे जो राइस है वो काफ़ी लाइट हो जाते हैं और वो खाने में काफ़ी हेल्दी भी रहते हैं। आजकल का जितना अनहेल्दी हमारा लाइफस्टाइल हो गया है ना, इस तरह के बने राइस हमें बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। ये देखिए दाल के साथ आप इस तरह से खिले खिले राइस बना सकते हैं और स्पेशली जब भी आप बिरयानी या फिर पुलाव वगैरह बनाएं तब तो ज़रूर इस्तेमाल करें। सो गाइज़ आज की हमारी ये सारी kitchen tips आपको कैसी लगी ज़रूर से कमेंट में बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कीजिएगा फैमिली फ्रेंड्स के साथ, और आगे भी चैनल के साथ बने रहिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।